SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं अनुजा। लखीमपुर खीरी मामले में प्रियंका गांधी ने जिस हौसले पर सब्र के साथ सियासत एक नई इबारत लिखने की कोशिश की है, उसने चुनाव की दहलीज पर खड़े यूपी के बाकी विपक्षी दलों को एक तरह से पीछे छोड़ दिया है। राजनीति में अमूमन ऐसा बहुत कम ही होता है जब विपक्ष के किसी एक नेता की जिद को पूरा करने के लिए सरकार को बैकफुट पर आना पड़े या उसे यू टर्न लेने के लिए मजबूर होना पड़े। लेकिन प्रियंका ने अपनी दादी इंदिरा गांधी के नक्शे कदम पर चलते हुए अपनी बात मनवाने के लिए न सिर्फ सरकार को मजबूर किया, बल्कि इस बहाने पार्टी कार्यकर्ताओं में भी नई जान फूंकने की राह आसान कर डाली। दरअसल योगी सरकार को भी यह एहसास नहीं था कि पीड़ित किसान परिवारों से मुलाकात के लिए प्रियंका इस हद तक अड़ जाएंगी कि वे सरकार के लिए इतना बड़ा बवाल बन सकता है। जाहिर है कि सरकार में बैठे लोग इसे सियासी ड्रामा ही बता रहे हैं, लेकिन लगातार तीन दिन तक प्रियंका के इस साहसी अंदाज को जिस तरह से देश दुनिया के मीडिया में कवरेज मिल रहा है, उससे प्रियंका का न सिर्फ राजनीतिक कद बढ़ा है, बल्कि वे लोगों के बीच ये छाप छोड़ने में भी काफी हद तक कामयाब रही हैं कि विपक्ष में होने का मतलब ही ये है कि लोगों की लड़ाई को सड़क पर उतार कर लड़ा जाए। इसके लिए सरकार के खिलाफ तेवर भी वैसे ही तीखे अपनाने से वे पीछे नहीं हटी, जिसे देखकर आम जनता उसे राजनीतिक तमाशा नहीं बल्कि हकीकत में हो रही लड़ाई ही समझे। यह अलग विषय है कि आगामी चुनाव में कांग्रेस को इसका कहां तक फायदा मिलता है, लेकिन इससे इनकार नहीं किया जा सकता है कि आक्रामक विपक्ष को नापने की कसौटी पर प्रियंका गांधी खरी उतरी हैं। सत्ता के करीबी सूत्रों की माने तो मीडिया में मिलते लगातार कवरेज और इसके चलते प्रियंका के बढ़ते हुए कद से दिल्ली दरबार को भी ये फिक्र सताने लगी थी कि अगर इस विवाद को जल्द खत्म नहीं किया गया तो चुनाव में पार्टी को खासा नुकसान झेलना पड़ सकता है। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।